एक बार बताइए, क्या आपको साथी आवाज वगैरह सही आ रही है? क्या ये इवेंट दिखाई दे रही है आप सभी को? सभी लोग एक बार कमेंट करके बताइए, क्या मेरी आवाज आपको सभी को सही आ रही है? क्या ये इवेंट आपको दिखाई दे रही है? एक बार फटाफट से सभी लोग बताइए, यस या नो करके बताइए जल्दी से। सही है अब? चलिए बच्चा, थोड़ा सा इश्यू आ गया था, तो आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसा कि जब ये RRB ALP के वैकेंसी जनवरी में आई थी इसके फॉर्म, तो इसमें बहुत कम वैकेंसी थी, तो सभी ने, हम सबने और भी बहुत सारे साथियों ने मिलकर ये एक ट्विटर कैंपेन इत्यादि भी चलाई थी कि वैकेंसी इतनी कम क्यों है, वैकेंसी बढ़ के क्यों नहीं आ रही। तो उसमें जो नोटिफिकेशन था उसमें लिखा रहता है कि वैकेंसी घटाई बढ़ाई जा सकती है। तो आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि जो रेलवे भर्ती बोर्ड है उसकी तरफ से ये 18 जून का एक नोटिस भेजा गया है सभी जोनल रेलवे के जनरल मैनेजर जो जीएम होते हैं, इनमें कहा गया कि भाई देखिए जो रेलवे की वैकेंसी थी वो पहले अगर आप सारे रेलवे जोन देखेंगे इनमें टोटल तो यहां पर कितनी थी 5696, जिनको ये थी नोटिफाइड वैकेंसी। यहां पर अगर आप ध्यान दोगे तो क्या लिखा हुआ है, ये वैकेंसी नोटिफाइड थी, इनको नोटिफाई किया गया था, और ये इनहेंस वैकेंसी या वैकेंसीज अप्रूव्ड बाय बोर्ड, मतलब ये वैकेंसी बढ़ गई है, ये बढ़ी हुई वैकेंसी की संख्या है। और हर एक सेंट्रल रेलवे, कौन सी रेलवे में कितनी कहीं पर बढ़ाई गई है, कहीं पर नहीं बढ़ाई गई है। तो अगर आप अच्छे से देखोगे तो लास्ट में आपको समझ में आएगा। अब 18,799 वैकेंसी हो गई है। तो एक बार सभी लोग इस बात पर थोड़े से खुश हो जाइए, जो 5,696 वैकेंसी थी ये बढ़ के कितनी हो गई है 18,799। एक बार सभी पढ़ लीजिएगा, लगभग जोन तो 18, लेकिन जो 16 जोन है उनकी यहां पर डिटेल्स दे रखी है। जैसे साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे में ग्यारह सौ बानवे से बढ़ाकर 3,973। कुछ ऐसे रेलवे भी है जैसे नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, इसमें 43 से 143, जबकि ईस्ट सेंट्रल रेलवे में 76 की 76। तो काफी संख्या में वैकेंसी बढ़ाई गई है। टोटल जो वैकेंसी की संख्या है वो पांच हजार छह सौ छियानवे से बढ़ाकर अठारह हजार सात सौ निन्यानवे कर दी गई है। ये जो नोटिफिकेशन आया था एएलपी का, ये साथी 20 जनवरी को आया था और 19 फरवरी इसकी लास्ट डेट थी। इसको सीईएन जीरो वन दो हजार चौबीस कहेंगे। इसमें 3 वर्ष की आयु में छूट दी गई थी। इसमें अगर आप देखोगे तो लेवल 2 की वैकेंसी होती है एएलपी, जिसमें इनिशियल पे जो होता है उन्नीस हजार नौ सौ रुपए, मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन, अठारह से 30 वर्ष ये जनरल के लिए आयु थी। इसमें 3 वर्ष की छूट I think included थी इसमें। चलिए उसके बाद में अगर आप देखेंगे तो इसमें आयु की जो बात थी वो जनरल के लिए वो 2 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे से पहले का जन्म नहीं होना चाहिए और 1/7/2006 के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए। बाकी एस सी एस टी को 5 वर्ष की छूट, ओबीसी को साथ ही इसमें 3 वर्ष की छूट थी। एवं इसमें मेडिकल सर्टिफिकेट चाहिए। अब इसमें जो आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन थी वो थी एजुकेशनल टेक्निकल क्वालिफिकेशन। जिस दिन आपका लास्ट डेट था फॉर्म, फॉर्म फिल का, मतलब फॉर्म फिल करने का जो लास्ट डे था, तब तक ही आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट होनी चाहिए थी। जिनका फाइनल ईयर का रिजल्ट अटक रहा था वो लोग इसको नहीं भर सकते थे। इसमें दो तो सीबीटी है, सीबीटी वन, सीबीटी टू, मेरिट जो लगेगी वो सीबीटी टू, फिर साथ ही इसमें सीबेट है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद में मेडिकल एग्जाम। जो सीबीटी वन है ये इसके मार्क्स केवल सीबीटी टू के लिए काउंट होंगे, फाइनल में इसके लिए इसके मार्क्स काउंट नहीं होंगे। जो सीबीटी वन था इसमें आप देखोगे 60 मिनट में है, 75 नंबर, हर एक क्वेश्चन 1 नंबर का और गलत के लिए 1/3 नेगेटिव मार्किंग। इसमें अगर आप देखोगे तो जो सीए और जनरल अवेयरनेस है ये 10 नंबर की, बाकी मैथ और साइंस इसमें साथ ही 20-20 के, और जो आपकी रीजनिंग हो जाती है इसमें 25 का। तो अगर आप देखोगे 20 20 40 और 10 50 और 25 75, तो रीजनिंग 25, साइंस 20, मैथ्स 20 और जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर ये 10 नंबर का। तो ये 60 मिनट में 75 क्वेश्चन करने थे। इसके आधार पर आपको सीबीटी टू में बुलाया जाएगा। सिलेबस वही था, मैथ्स का कॉमन सिलेबस, रीजनिंग का common syllabus, science, physics, chemistry, bio, environment, NCERT 10th level तक, जनरल अवेयरनेस। सीबीटी टू इसमें मेन है जिसके आधार पर फाइनल मेरिट लगेगी। सीबीटी टू साथ ही इसमें दो पार्ट थे, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए इसमें और part B, part A 100 questions, part B केवल इसमें टेक्निकल नॉलेज चेक करने के लिए, टोटल मिला के 175 क्वेश्चन। पार्ट ए 100 क्वेश्चन करने के लिए 90 मिनट्स, पार्ट बी जो है 75 क्वेश्चन करने के लिए 60 मिनट, टोटल 2 घंटे 30 मिनट का इसमें आपको समय मिलता 175 क्वेश्चन करने के लिए। इसमें भी 1/3 नेगेटिव मार्किंग है। अगर आप इसका देखोगे तो इसमें जो बनेगा, इसमें साथ ही आपकी एक general science and basic engineering करके जो होता है ये आपका 40 मार्क्स का था। मैथ इसमें 20 नंबर की, मैथ्स इसमें 20 नंबर की, इसमें साथ ही आपका 20 नंबर 25 नंबर के करीब की इसमें रीजनिंग हो जाती है। तो 40 नंबर के इसमें मैथ और रीजनिंग I think जो सीबीटी टू है इसमें 25-25 के हो जाते हैं। जनरल नॉलेज करंट अफेयर ये आपके दस नंबर का। तो सीए और जनरल अवेयरनेस ये दस नंबर की। तो पच्चीस पच्चीस, पचास और चालीस नब्बे और दस सौ। तो बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग करके जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके इस बार चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर की। उसके बाद में जो पिछहत्तर क्वेश्चन है तो पार्ट ए इसका सिलेबस मैथ रीजनिंग का, जीए का, साइंस का, बेसिक इंजीनियरिंग का थोड़ा सा सिलेबस अलग है, वो सीबीटी वन जैसा ही है। बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग में इसमें जो ये आपकी ड्राइंग इस प्रकार की जो चीजें होती हैं ये भी आ जाती हैं। बाकी जो पिछहत्तर नंबर का पार्ट बी था इसमें केवल आपको पैंतीस परसेंट क्वालिफाइंग करनी है। ये आपका टेक्निकल, जैसे आप फिटर, डीजल मैकेनिक, इलेक्ट्रिकल, जिस भी ट्रेड से आप, तो इसमें दस नंबर की जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर, पच्चीस का मैथ, पच्चीस का रीजनिंग और सौ नंबर का चालीस नंबर की बेसिक साइंस इंजीनियरिंग। इस प्रकार नब्बे मिनट में सौ और साठ मिनट में आपका ये पिछहत्तर क्वेश्चन, टोटल दो घंटे तीस मिनट में, लगभग एक सौ पचास मिनट में आपको एक सौ पिछहत्तर क्वेश्चन करने थे। ये ट्रेड थे, जैसी आपकी क्वालिफिकेशन उसके हिसाब से आप पार्ट बी के लिए कौन सा ट्रेड चूज कर सकते हो। जैसे आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या उसकी कॉम्बिनेशन है तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड ले सकते हैं, instrument mechanic, wireman, armature coil winder, refrigeration, air conditioning ले सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स या उसकी मिक्स है तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, मैकेनिक ले सकते हैं, रेडियो टीवी वाला। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है तो fitter, mechanic motor vehicle, tractor mechanic, diesel mechanic, turner, इन सबको ले सकते हैं। ऑटोमोबाइल से तो भी ज्यादातर लोग डीजल, इलेक्ट्रीशियन और ये फिटर, इन तीन ट्रेड को लेते हैं। अब साथ ही इस तरीके से आप देख रहे हो, उसके बाद में सीबीटी हो जाता है, जो कि आप में याद रखिएगा जो आठ गुना जितनी वैकेंसी उसके आठ गुना बच्चे सीबीटी टू के बाद में इसमें सीबेट में बुलाए जाएंगे, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट जिसको साइको भी कहते हैं। और इसमें जो मार्क्स होंगे वो पार्ट ए के इंक्लूड होंगे, क्योंकि पार्ट बी जो है वो केवल पैंतीस परसेंट लाके क्वालिफाइंग है। तो एक्चुअल में जो पार्ट ए में आपके हंड्रेड मार्क्स में से कितना आया ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। ठीक है भैया, चलिए ठीक है। तो इसमें जो टी टू है, मतलब कम से कम आपको इसमें बैटरी स्कोर बयालीस जरूर रखना होगा, तभी आपका सीबेट क्वालिफाइंग माना जाएगा। अब जो फाइनल मेरिट लगेगी इसको समझ लीजिएगा। फाइनल मेरिट में सत्तर परसेंट जो वेटेज होगी वो सीबीटी टू के पार्ट ए की होगी, मतलब out of hundred, out of hundred marks में से पार्ट ए में आपने कितने क्वालिफाई किए, और तीस परसेंट वेटेज जो होगी वो आपके साइको टेस्ट की होगी, सीबेट की होगी। तो इसके लिए हमारे साथ ही कुछ बैचेज एग्जाम पर ऑफिशियल एप्लीकेशन पर उपलब्ध थे। आगे भी आपके लिए तैयारी कराने के लिए हम लोग इसके लिए, क्योंकि इसमें वैकेंसी बढ़ गई है, चाहे पार्ट सीबीटी टू का पार्ट ए क्यों ना हो या सीबीटी टू का पार्ट बी क्यों ना हो, सीबीटी वन क्यों ना हो, अच्छे से तैयारी कराने के लिए आप एग्जाम पर को एग्जाम पर ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जुड़ सकते हैं।
इसकी वैकेंसी फिर से आप सभी को बता दूं, एक नोटिस है ये साथी, इसकी वैकेंसी जिसके द्वारा बताया जा रहा है कि पांच हजार छह सौ छियानवे से बढ़कर जो वैकेंसीज की संख्या है वो अठारह हजार सात सौ निन्यानवे हो चुकी है। इसे आप यहां पर देख सकते हैं। तो साथ में मैंने आपको यह बता दिया था कि एएलपी में क्या-क्या मांगा गया था, कैसे कैसे इसका फाइनल मेरिट का डिसीजन होना है, कैसे कैसे पेपर होने हैं। कुछ ही दिन में इसकी डेट भी आ जाएगी एग्जाम की। बढ़िया से तैयारी अगर आपने एनसीईआरटी साइंस को ध्यान में रखते हुए की, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग पर पहले दिन से फोकस किया, क्योंकि सौ नंबर वही मेरिट में सत्तर परसेंट वेटेज है। और जो आपका टीयर टू में जो सीबीटी टू है उसमें जो टेक्निकल पोर्शन है उसमें पिछहत्तर क्वेश्चन में से पिछहत्तर नंबर में से आपको केवल पैंतीस परसेंट क्वालिफाइंग मार्क्स लाने हैं नॉर्मलाइज करके। तो बहुत अच्छे से अगर आपने एक एक चीज को ध्यान दिया आप एग्जाम निकाल सकते हैं।